नमस्कार, यदि आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो इस वीडियो Quiz test को अंत तक जरूर खेलिए, जिससे आपका एक छोटा सा टेस्ट भी हो जाएगा, साथ में आपका नॉलेज भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पांच सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। सही answer हो जाएगा option number A Rajasthan. Question number two, फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड। और उत्तराखंड की राजधानी कहाँ है? देहरादून। क्वेश्चन नंबर तीन, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन है? ये सवाल हाल ही में आया था। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्रधानमंत्री Shri Narendra Modi. Question number four, Bhopal gas त्रासदी किस वर्ष हुआ? ये सवाल भी आया था। भोपाल गैस त्रासदी किस वर्ष हुआ? एनटीपीसी एग्जाम में पूछा था, आपको answer पता होना चाहिए। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर फाइव, राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष लागू की गई? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना किस वर्ष लागू की गई? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? केंद्रीय गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? answer होगा option number C Coimbatore Tamil Nadu में। क्वेश्चन नंबर सेवन, यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? बहुत अच्छे सवाल हैं। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी विज्ञान के क्षेत्र में दिए जाते हैं। Question number eight, Mother Teresa को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया? मदर टेरेसा को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 1980 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर नाइन, कितने डिग्री सेल्सियस को परम शून्य तापमान कहा जाता है? कितने डिग्री सेल्सियस को परम शून्य तापमान कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस को। क्वेश्चन नंबर टेन, सारनाथ में किस शासक का स्तंभ है? सारनाथ में किस शासक का स्तंभ है? आंसर हो जाएगा option number A Ashoka. Question number आगे, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? आंसर हो जाएगा option number C Muhammad bin Qasim. इन्होंने 712 ईस्वी में आक्रमण किया था। मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था और ये प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। क्वेश्चन नंबर 12, विटामिन्स की खोज किसने की? विटामिन्स की खोज किसने की? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फंक ने। क्वेश्चन नंबर 13, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? यूपी पुलिस एग्जाम ने इस सवाल को पूछा था। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उपराष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 14, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? एसएससी सीपीओ एग्जाम में आया था ये सवाल। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सही आंसर हो जाएगा option number D Subhash Chandra Bose ने। क्वेश्चन नंबर 15, स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया? स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 16, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 9 वर्षों का। क्वेश्चन नंबर 17, सार्वजनिक क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? सार्वजनिक क्षेत्र में देश का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? आंसर हो जाएगा option number B State Bank of India. Question number 18, मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था? मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त काल में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, गुर्दे की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? गुर्दे की क्रियात्मक इकाई क्या कहलाती है? सही आंसर हो जाएगा option number B, nephron. Question number बीस, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? भारत का सेंट्रल बैंक कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई। इसकी हेडक्वार्टर्स कहाँ है? मुंबई। आगे सवाल है, शरीर में पित्त का स्राव किस ग्रंथि से होता है? शरीर में पित्त का स्राव किस ग्रंथि से होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यकृत। क्वेश्चन नंबर बाईस, विश्व में प्राकृतिक हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? विश्व में प्राकृतिक हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण अफ्रीका। आगे सवाल है, राज्यसभा का विघटन कब होता है? राज्यसभा का विघटन कब होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कभी नहीं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, गौतम बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ हुआ? गौतम बुद्ध की मृत्यु कहाँ हुआ? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुशीनगर में। कुशीनगर उत्तर प्रदेश में स्थित है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, कौन सी विटामिन जल में घुलनशील है? बहुत अच्छे सवाल हैं। कौन सी विटामिन जल में घुलनशील है? आंसर हो जाएगा option number B, vitamin C. आगे सवाल है, संसद के दोनों सदनों को बैठक के लिए आमंत्रित कौन करता है? एनटीपीसी एग्जाम में यह सवाल आया था। संसद के दोनों सदनों को बैठक के लिए आमंत्रित कौन करता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति जी। आगे सवाल है, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ये सब सवाल आते रहता है, कॉमन सवाल है आपके पॉलिटी का। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। लोकसभा अध्यक्ष तो आपको पता है ओम बिरला जी हैं। आगे सवाल है, वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? सवाल आ ही गया। वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन हैं? सही आंसर हो जाएगा option number B Om Birla ji, और ये व्यक्तिगत अठारहवें लोकसभा अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस, ट्वेंटी नाइन। आगे सवाल है, ये सवाल देखिए, हीनयान महायान किस धर्म से संबंधित है? हीनयान महायान किस धर्म से संबंधित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बौद्ध धर्म। क्वेश्चन नंबर तीस, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? आपका कंफ्यूजन दूर हो गया। श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? आंसर हो जाएगा श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जैन धर्म। आगे सवाल है, उन्नीस सौ अंठानवे का परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया? उन्नीस सौ अंठानवे का परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया? सही आंसर हो जाएगा राजस्थान में। ऑप्शन है option number D Pokhran, Rajasthan में। आगे सवाल है, टेस्ट ऑफ माय लाइफ किताब के लेखक कौन हैं? टेस्ट ऑफ माय लाइफ पुस्तक के लेखक कौन हैं? Test of my life answer हो जाएगा option number A Yuvraj Singh ji ने। इन्होंने अपनी पुस्तक लिखी है जिसका नाम है test of my life. Question number आगे, आगरा के लाल किला का निर्माण किसने करवाया? आगरा के लाल किला का निर्माण, यह भी सवाल आया था आपके एग्जाम में, एनटीपीसी एग्जाम वालों ने पूछा था, आगरा के लाल किले का निर्माण किसने करवाया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अकबर ने करवाया था आगरा का लाल किला का निर्माण। आगे सवाल है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? यह भी सवाल बहुत आ, सिंपल सवाल आप कह सकते हो। करो या मरो का नारा किसने दिया था? आंसर होगा option number A Mahatma Gandhi ji ने। आगे सवाल है, अलबरूनी भारत किसके साथ आया था? अलबरूनी भारत किसके साथ आया था? ये सभी सवाल इस साल के पूछे गए सवाल हैं, आपको पता होना चाहिए कि ऐसा सवाल आपके एग्जाम में आते रहते हैं। अलबरूनी भारत किसके साथ आया था? आंसर होगा option number A Mahmud Ghaznavi के साथ भारत आया था। आगे सवाल है, मोरक्को यात्री इब्न बतूता किसके समय में भारत आया था? इब्न बतूता किसके समय में भारत आया था? सही आंसर हो जाएगा option number A, Muhammad bin Tughlaq के शासनकाल में भारत आया था, दिल्ली सल्तनत के समय। आगे सवाल है, चंपारण का आंदोलन कब हुआ? चंपारण का आंदोलन कब हुआ? महात्मा गांधी जी का भारत में पहला आंदोलन था चंपारण का आंदोलन, किसानों के लिए किया गया था। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1917 ईस्वी में हुआ था। आगे सवाल है, जनधन योजना की शुरुआत कब की गई? जनधन योजना की शुरुआत कब की गई? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 15 अगस्त 2014 को जनधन योजना की शुरुआत की गई। आगे प्रश्न है, अंकोरवाट का मंदिर किस देश में स्थित है? अंकोरवाट का मंदिर किस देश में स्थित है? आंसर होगा option number D Cambodia. Question number 40, Bharat की यात्रा पर आने वाला प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन था? भारत की यात्रा पर आने वाला प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जॉर्ज पंचम। आगे प्रश्न है, भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का प्रथम राज्य कौन है? भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का प्रथम राज्य कौन है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आंध्र प्रदेश। आगे सवाल है, अस्त होते समय सूर्य का रंग लाल किस कारण दिखाई देता है? अस्त होते समय सूर्य का रंग लाल किस कारण दिखाई देता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। आगे सवाल है, देश में सबसे पहले सूर्योदय किस राज्य में होता है? देश में सबसे पहले सूर्योदय किस राज्य में होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अरुणाचल प्रदेश। आगे सवाल है, भारत का न्यायिक सलाहकार कौन होता है? के के वेणुगोपाल जी अभी हैं। भारत का न्यायिक सलाहकार कौन होता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए महान्यायवादी। और महान्यायवादी कौन है? K K Venugopal. Question number 45, सर्वे शिक्षा अभियान का संबंध किससे है? सर्वे शिक्षा अभियान का संबंध किससे है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्राथमिक शिक्षा से। आगे सवाल है, दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार किसने किया था? दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार किसने किया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अलवार के संतों ने। आगे सवाल है, राज्यपाल की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या होती है? राज्यपाल की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या होती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पैंतीस वर्ष राज्यपाल के लिए भी और राष्ट्रपति के लिए भी। आगे सवाल है, भारत में पहला डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया? लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। तो आप पता लगा लो, रेल चला था तो आपको पता लग जाएगा भारत में पहला डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ बावन ईस्वी में। आगे सवाल है, टी पद का संबंध किस खेल से है? टी पद का संबंध किस खेल से है? आंसर हो जाएगा option number D, golf. Question number पचास, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? आंसर होगा option number C, Vatican City. आगे सवाल है, भारत में सबसे अधिक दूध उत्पादन किस राज्य में होता है? ये प्रश्न पिछले क्लास वाले जो वीडियो थे पचास क्वेश्चंस वाले, उसमें क्यू फॉर यू के रूप में पूछे गए थे। आप लोगों ने अच्छा रिस्पांस दिए थे। आप सभी को आंसर देने के लिए, कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तर प्रदेश में दूध उत्पादन सबसे अधिक होता है। आगे सवाल है, भारत में सबसे अधिक गन्ना उत्पादन किस राज्य में होता है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। और आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप शेयर भी कर दिया करिए, जो करते हैं उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। आप रेगुलर रहिए, coaching school tuition self study जो भी अभी संभव है आप कर रहे हैं करिए, साथ में हमारे वीडियो टेस्ट को रेगुलर दीजिए, आपको फायदा होगा। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।